Andrew Tate.
Andrew Tate आज के दुनिया के सबसे मशहूर लोगों में से एक है। वो एक फोर टाइम वर्ल्ड चैंपियन थे किक बॉक्सिंग में। पर क्या वो अच्छे थे? क्या उन्हें सही में लड़ना आता था? और आज हम उनके फाइट्स देखेंगे और समझेंगे। मैं सच बताऊंगा आपको कि वो असल में कितने अच्छे या बुरे थे। अब मेरे पास किक बॉक्सिंग का तजुर्बा तो नहीं है, पर मेरे पास बॉक्सिंग का बहुत सारा तजुर्बा है, जहां मैंने जीता है सात राष्ट्रीय टाइटल, ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज पदक, कुल मिला के 106 फाइट लड़ा हूं। और andrew tate और लोगन पॉल लड़ने की बात हो रही है। मैं दूंगा टेट के बॉक्सिंग स्टाइल का हिसाब और वीडियो के एंड में मैं बताऊंगा मेरी राय इस फाइट में कौन जीतेगा, लोगन पॉल या andrew tate, क्योंकि फिलहाल मेरा जवाब मेरे दिमाग में घूम रहा है फाइट्स देखने के पहले, पर ये वीडियोस देखने के बाद मुझे और अच्छे से पता होगा कौन जीतने वाला है। तो फाइटिंग में आप अपने आखिरी फाइट के बराबर होते हो। देखते हैं andrew tate के आखिरी फाइट कैसा था, जो काफी समय पहले था। ये रहा। अब ये मुझे पता है andrew tate है छह फुट तीन के और लाइट हैवी वेट और क्रूजर वेट के बीच में लड़ते थे, जो लोगन के साइज के आसपास ही है। तो ये रहा, घंटी बजी, फाइट शुरू। ऐसा लगा कि वो फाइट के पहले पंच से ही पूरे हिल चुके। फिर से देखूं तो लेफ्ट हैंड तो पड़ा उन्हें,
Got hit with the left hand.
वो थोड़े बैलेंस के बाहर थे और घूम गए। ये तो अच्छी शुरुआत नहीं है, बस 36 सेकंड बीते और ये हाल। पर ये तो पूरा जान लगा रहा है फाइट में, सामने वाला नॉकआउट की पूरी कोशिश कर रहा है, पर टेट का भी अब से देख रहा हूं उनका चिन काफी ऊपर है। हेड मूवमेंट अच्छा था, andrew tate का हेड मूवमेंट यहां अच्छा लग रहा है। काफी तेज उस पंच से बचे और वो पैरों का इस्तेमाल करके घूमे। थोड़ा धीरे करके देखते हैं, मुझे ऐसे देखना बहुत पसंद है। तो बंदा पंच मार रहा है पर उसका राइट हैंड पूरा नीचे से दिखा के घुमा रहा है, जिससे पंच पता करना बहुत आसान हो जाता है। टेट पंच से बच निकल गए, स्टेप करके घूम गए, बस पीछे के पैर का इस्तेमाल किया, घूम गए और उसे पकड़ लिया, जिससे खतरा काबू में आ गया। अब टेट काफी अच्छा बच रहे हैं, पर सामने वाला बहुत दिखा के मार रहा है। देखो इसका राइट हैंड कहां से आ रहा है, पूरा घुमा के मार रहा है। अब जब आप फाइट में होते हो, आपके पास बचने के लिए बस एक पल होता है। ये बंदा टेट को एक पल से ज्यादा दे रहा है बचने। अगर वो गार्ड से सीधे मार पाता और अच्छे से लगता, पर टेट यहां भी बच निकले और घूम के फिर से खतरा संभाल लिया, जो सही चीज है ऐसे वक्त करने के लिए। अब ये अच्छा है जो टेट कर रहा है, वो बस पीछे झुक के बच रहा है। बदन थोड़ा जगह से बाहर है, एक पंच ऐसे भी मार पाए सामने वाला तो बस अंधा घुमाए जा रहा है। और यहां से जो किया मुझे पसंद आया, पीछे झुक के फिर अपर कट मारा। पीछे रहते हुए ये मारना बहुत मुश्किल होता है, बंदे को लगता है। तो हाँ, ये काफी अच्छा किया टेट ने।
A pregătit bine
Acel genunchi Andrew Tate la
यही चीजें अगर वो लोगन के साथ लड़े, वो ऐसे आगे के पैर से घूम के मारने की कोशिश किए, पर अब देखो उनका चिन कहाँ है। राइट हैंड खाने के लिए पूरे खुल गए हैं, जो नहीं कर सकते लोगन जैसे किसी लंबे चौड़े आदमी के साथ, जो दमदार है और जिसके राइट हैंड में भारी पावर है।
Sora să-l prima dată când îl pomeni, este arbitru în ring în această seară, foarte bine.
तो अब उन्होंने जोर का मारा। andrew tate में दम तो है, जैसा हमने देखा। सामने वाला मुड़ गया, हार मान रहा है, थका हुआ है काफी, नहीं जानता अगर वो लड़ना चाहता है या नहीं। एक बॉक्सिंग फाइट होता तो ये और चलता, वो मना कर दिया। अब इस वीडियो में वो बॉक्सिंग सिखा रहे हैं।
Your right hand is gonna go up and it's gonna guard your chin. Your left hand is gonna be out a little bit, a little bit more forward. And the very basic premise of boxing is find him with your jab. And as soon as you find him, you throw a power shot. That's boxing.
सही चीजें बता तो रहे हैं और मैं ये भी मानता हूं कि वो काफी सख्त लौंडा है, उनके फाइटिंग में मुझे अभी भी शक है। अब देखते हैं उनका और एक फाइट। वो लड़ रहे हैं 90 किलो के एक आदमी से, 24 साल का है, 3 जीत 2 हार का रिकॉर्ड है, तो काफी शुरुआती बंदा है। अब टेट का देखते हैं, ये तो 40 जीत के बस 7 हारे हैं, 33 साल के हैं, तो अब वो 35 के हैं, तो ये 2 साल पहले का है। ये भी उनके आखिरी फाइट्स में से एक होगा। तो सामने वाला बंदा बहुत रिकॉर्ड में पीछे है और ये वाले काफी पोचे हुए हैं, तो रिकॉर्ड सामने वाले का उतना खास नहीं है। नॉकआउट तो होना चाहिए। जब मेरे 50 के करीब फाइट्स हो गए और मैं लड़ू 5-6 फाइट वाले के साथ, सामने वाला खत्म था। चलो इनका फाइट देखते हैं। andrew tate के पास हाइट का फायदा है, वो लंबे तो है, सामने वाला काफी बॉक्सर जैसा लग रहा है, किक बॉक्सर से ज्यादा उसके लड़ने के स्टाइल से। ये तो गिर गया, मुंह को घुटना पड़ा क्या? लग तो यही रहा है, बंदा जोश जोश में चढ़ रहा था, वो काफी नया दिख रहा था, घुटना पड़ा और गिर गया। टेट अब आराम से लड़ रहे हैं, ठंडे हैं, हाथ नीचे करके लड़ रहे हैं, उन्हें पता है वो ओपोनेंट इतना खास नहीं है। ये क्या हुआ, मैं देख नहीं पाया, सर को लात पड़ी और फिर गिर गया क्या? मैं भी थोड़े ऐसे लोगों से लड़ चुका हूं अपने प्रो करियर में, जहां हाथ पे भी मारो तो गिर जाते हैं, और बकवास ओपोनेंट से लड़ो तो यही होता है अक्सर, सामने वाला लड़ना ही नहीं चाहता। इस बंदे जैसे फाइट खत्म तो पता नहीं।
So.
जरा देखो कोई ट्रेनिंग वीडियो मिल रही हो तो। तो ये रहा एक किक बॉक्सिंग सेशन। काफी लोग देख रहे हैं, सामने वाला पहले से बेहतर है, लड़ना आता है उसे। ये हुक तो अच्छा है, मुझे काफी अच्छा लगा इन्होंने जो यहां किया, लंबा लीड हुक स्टेप करते हुए। सामने वाला भी लंबा चौड़ा है, लोगन पॉल जितना ही है शायद। तो हाँ, मैं भी ये देख रहा हूं कि वो काफी इज्जत से रहते हैं फाइट करते समय।
Ooh.
One minute left.
<laughs> Them kicks.
Boxer तो हूं, पर किक्स पड़ते देखते हुए भाई साहब अगर मुझे लात पड़े ऐसा मैं तो गिर ही जाऊं वहीं। यहां boxing की बात कर रहा हूं, इनके पर कोई भी मुझे ऐसे लात मारे मैं तो खत्म हो जाऊं। andrew tate Logan Paul से लड़ना नहीं चाहेंगे। हाँ, वो लड़ने की बात तो कर रहे हैं पर वो लड़ना नहीं चाहेंगे। उनके सारे फैंस उन्हें एक तगड़ा आदमी समझते हैं और उनके पास वो बहुत कुछ दाव पर लगाना होगा लोगन से लड़ना चाहे तो। और उम्र में फर्क दोनों का तो काफी है, समय हो चुका है दोनों को लड़ते हुए। पर हाँ, एंड्रयू अगर ये देख रहे हो, अगर लोगन पॉल से लड़ो, मुझे नहीं लगता सही चीज होगा करने को। तुम अकलमंद हो, तुम ये भी जानते हो ये फाइट नहीं होने वाला। क्लिक करो यहाँ और boxing का अल्टीमेट गाइड देखो। ये मेरे चैनल का सबसे अच्छा वीडियो है, क्लिक करो और देखो।